NewsClick पे आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे चंद्रयान का जो घोषणा था कि आज सुबह, मंडे सुबह ये चलेगी चांद की तरह, ये ISRO ने इस लॉन्च को कैंसिल कर दिया। इस वक्त पर कहा है कि 10 दिन में बताएंगे अगला लॉन्च डेट क्या होगा। इसके बारे में चर्चा करने के लिए हमारे साथ डी. रघुनन्दन है। रघु, ये जो लॉन्च कैंसिल हुआ है, कोई इसके बारे में कोई संदेश नहीं है किस लिए कैंसिल हुआ, पर लग रहा है कि इस पर रॉकेट में कुछ टेक्निकल स्नैग जो कह रहे हैं निकला था, जिसके वजह से लॉन्च करीब करीब एक घंटा पहले कैंसिल हुआ, लॉन्च टाइम के पहले।
हम्म, बिल्कुल। अंदाजन अभी तक ये है कि रॉकेट के तीसरे स्टेज, थर्ड स्टेज जो क्रायोजेनिक इंजन है, उसमें कुछ शायद लीक या कुछ हुआ हो। उन्होंने उसकी पूरी लिक्विड फ्यूल पे चलता है तो वो आखिरी मिनट में ही फ्यूल लोड होता है उसके अंदर। लोडिंग तो पूरा हो गया था, उसके तुरंत बाद ही उन्होंने अनाउंसमेंट किया था कि due to technical problem this is being postponed. तो लगता है कि क्रायोजेनिक स्टेज में कुछ गड़बड़ हुआ हो जिसके वजह से उन्होंने इसको कैंसिल कर दिया।
पहले भी जब क्रायोजेनिक स्टेज हमने बनाया था खुद इंडिजिनस टेक्नोलॉजी से, उसमें पहले भी प्रॉब्लम्स आए थे हमारे, और ख़ास तौर से क्रायोजेनिक स्टेज की कॉम्प्लेक्सिटी ज़रा हमारे दर्शकों को बताएंगे।
हाँ, वेल, क्रायोजेनिक स्टेज का मेन मकसद ये है कि वो बहुत ही आ, कम टेम्परेचर में आ, काम करता है, तो उस कम टेम्परेचर में जो काम करता है उस पर कायम रखना, उस पर कंट्रोल रखना ज़्यादा मुश्किल होता है। तो
उस पे जो मटेरियल्स होते हैं, गैस्केट्स होते हैं, वो ब्रिटल हो जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें,
गैस, एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, क्योंकि बहुत बहुत सारी चीज़ें जो उतने लो टेम्परेचर में फिर और मुश्किलें वो पैदा करती हैं, इसलिए क्रायोजेनिक इंजन थोड़ा सा कुछ ज़्यादा ही नाजुक होता है।
तो इसलिए वहाँ स्नैग होने का संभावना है।
संभावना है। हालांकि इस G S L V three rocket के पहले दो सक्सेसफुल लॉन्चेस हुए हैं भारत से, तो उसमें वैसे दिक्कत होनी नहीं चाहिए, पर ये होता है लॉन्चेस में कि कुछ ना कुछ टेक्निकल कारण के वजह से लॉन्च को पोस्टपोन करना पड़ता है, तो आपकी बार किया।
और इससे अच्छा है कि यहीं पर हमने डिटेक्ट कर लिया कुछ गड़बड़ी है, ना कि उसको भेजकर
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। एक बार अगर भेज दिया फिर तो पूरा ही नुकसान हो जाता।
नुकसान हो जाता। दूसरी बात, आप आपको जो जानकारी के लिए हमारे दर्शकों को कि ये हमारा जो लॉन्च विंडो जिसे कहते हैं चांद के तरह जाने के लिए, उसका जुलाई 16 के बाद लॉन्च विंडो काफ़ी बाद में होगा।
बिल्कुल।
तो अगला लॉन्च विंडो मान के चले कि 10 दिन के अंदर हमें पता चल जाएगा क्या प्रॉब्लम है, कैसे ठीक हो सकती है, पर ये लॉन्च विंडो क्या होने का संभावना क्या है?
अभी तक लग रहा है कि ये तकरीबन शायद एक से दो महीने बाद ही हो सकता है।
लॉन्च विंडो को मतलब जरा समझाएँगे?
हाँ तो लॉन्च विंडो कई चीज़ों के वजह से तय होता है। मेन चीज़ इसका होता है कि पृथ्वी और चंद्रमा के पोजीशन, क्योंकि हमने रॉकेट भेजना है चंद्रमा को, फिर वो जाके रॉकेट करेगा और घूमेगा, तो वो अगर चाँद का पोजीशन पृथ्वी के मुताबिक हट जाता है तो लॉन्च की दिशा, डायरेक्शन वगैरह सब बदलता है। तो इसीलिए ठीक पोजीशन करने के लिए, ताकि वो सबसे कम डिस्टेंस हो, ठीक पोजीशन हो और रॉकेट ठीक से पहुँच जाए वहाँ पे, इसलिए रॉकेट का विंडो, एक तो लॉन्च का विंडो इससे तय होता है। दूसरा है मौसम के कारण कि यहाँ भी मौसम ठीक होना चाहिए ताकि लॉन्च ठीक से हो।
खैर, चाँद का मौसम में खास फर्क नहीं पड़ता।
चाँद के मौसम में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता।
और हमारा वो पोलर और ये लैंडिंग लॉन्च है कि पोल पोल में जाके करना है,
जाके करना, उसके लिए भी चाँद का पोजीशन पृथ्वी के पोजीशन के मुताबिक उसको भी देखना
देखना पड़ता है। तो इसीलिए अगला लॉन्च विंडो उस हिसाब कैलकुलेट करके बताएँगे, देर हो सकता।
थोड़ा सा देर हो सकता है।
बनस्पत की अगर जल्दी ठीक हो जाता है तो इसको मान के चलते हैं। दूसरी बात आपसे पूछना चाहते थे, ये जो इस मॉडल जिसके ज़रिए आप पेलोड ले जा रहे थे, जो कि आपका मून रोवर है एक हिसाब से, मून पे चलने वाला व्हीकल है, तो उस पर आप बताएँगे कि इसका इस जीएसएलवी और पिछले जीएसएलवी में फ़र्क क्या है?
हाँ। हाँ, तो जो पिछले जीएसएलवी भारत के पास था वो तकरीबन ढाई टन यानी 2500 किलो वजन के उपग्रह को जियो स्टेशनरी ट्रांसफ़र ऑर्बिट जिसे कहते हैं, जहाँ पे वो एक जगह पे स्थिर होके पृथ्वी का प्रदक्षिण कर सकता है, उसमें हम केवल 250 केजी तक के उपग्रह को भेज सकते थे।
प्रदक्षिण कर सकता है।
उससे ज़्यादा वज़न अगर उपग्रह का हो, जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स वगैरह में होता है, फिर हम यूरोपियन स्पेस एजेंसी आरियान के पास जाते थे। जीएसएलवी थ्री के जो दो लॉन्च हो चुके हैं, उसमें एक लॉन्च में साढ़े तीन टन यानी कि 3500 किलो तक के वजन के उपग्रह को हमने भेजा हुआ है। इस लॉन्च में चंद्रयान-2 में तकरीबन चार किलो का कुल वजन, 4000 किलो, चार टन कुल वजन होता है लैंडर, स्पेसक्राफ्ट और रोवर तीनों को मिला के।
चार हज़ार किलो का।
तो इसको हम लॉन्च तो कर लेंगे, पर G S L V three में इतनी शक्ति नहीं है कि उसको हम सीधी चंद्रमा को भेजें, इसलिए हम उसको पृथ्वी के इर्द गिर्द घूमते हुए ऑर्बिट में पहले डालेंगे, फिर यहाँ से कुछ तीन चार बार बूस्टर मार के उसके ऑर्बिट को और लंबा करेंगे। फाइनली वो ऑर्बिट इतना लंबा कर देंगे कि वो चंद्रमा के पास पहुँच जाए, जब चाँद अपने ग्रेविटी के अंदर उसको पकड़ के अपने इर्द गिर्द वो घूमने लग जाए। इसीलिए हालाँकि अब की बार ये चंद्रयान-2 को लेके काफ़ी जो हवा सा मचा हुआ था, लोगों को शायद ये लग रहा हो कि जिस दिन हम लॉन्च कर लेंगे अगले दिन ही वो चाँद तक पहुँच जाए, पर ये तकरीबन 50 से 55 दिन के बाद ही चाँद तक पहुँच के फिर लैंडर नीचे चंद्रमा के सरफेस पे उतरने का योजना था।
मैंने ये जो है सफ़र करीब दो महीने का सफ़र था, जिस तरह से आपने कहा हाइप किया गया था, तो उससे लगा था कि आज सुबह भेजेंगे और जल्द आज रात तक पहुँच जाएगा, करीब करीब अमेरिका फ्लाइट जैसा इस, इस तरह के एक तस्वीर कायम किया गया था।
तकरीबन। बिल्कुल। भेज दिया और कल पहुँच जाएगा। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
दूसरी बात आपसे ये भी चर्चा करना चाहते थे, ये एक काफ़ी क्या कहते हैं एक त्योहार के तरह ISRO ने इसको लोग इकट्ठा करके इस पे फ्लैग शैग लगा के जिंदाबाद के नारे के एक माहौल बनाया था, तो उस पर भी एक प्रतिक्रिया हुआ है।
मेरे ख्याल से देखिए, विज्ञान और तकनीक में उपलब्धियाँ होती हैं, पर उसके साथ राष्ट्रवाद, जय जयकार करना मेरे ख्याल से उचित नहीं है।
स्पेक्टिकल नहीं बनाना चाहिए।
स्पेक्टिकल नहीं बनाना चाहिए, उससे लोगों की उम्मीदें भी बढ़ती हैं। जैसे अब की बार हुआ, ऐसे लग रहा था कि भारत एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी उपलब्धि को कायम करने जा रहा है, दुनिया में एक रिकॉर्ड स्थापित कर देगा, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया, और जिस दिन नहीं हुआ तो हवा निकल जाती है उसमें। तो मेरे ख्याल से इसकी ज़रूरत नहीं है। वो ज़माना था पचास साल पहले जब यूएस और सोवियत संघ के बीच में एक दौड़ चल रहा था, एक रेस था, कौन पहले कहाँ पहुँचेगा। आज मेरे ख्याल से वो ज़माना अब निकल गया है। देखिए, अब अगर दो महीने हमारे लग जाएं, हो सकता है इजराइल में एक प्राइवेट वेंचर है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जो ऐसे ही एक प्रयत्न में लगा हुआ है, और हो सकता है हमारे जाने से दो महीने से पहले वो पहुंच जाए। इसका मतलब थोड़ी कि भारत कहीं हार गया और इजराइल जीत गया। मेरे ख्याल से विज्ञान और तकनीक को इस रूप में नहीं देखना चाहिए, और सरकार अगर ये कर रही है वो खुद में गलत है, और मीडिया वाले भी इसको इतने हल्ला मचा के, हवा बना के करना एक अपने आप में गलत है, और दूसरा मेरे ख्याल से विज्ञान और तकनीक कैसे बढ़ता है और कैसे उनकी उसकी बढ़ोतरी होती है उसके बारे में भी एक गलत आइडिया हमारे आबादी में और छात्रों के बीच में जाता है।
एक स्पेस कंपटीशन नहीं है, खास तौर से इस वक्त आपने जो कहा कि करीब पचास साल पहले वहाँ पर लोग गए थे और इसके बाद दोबारा हमने भेजा नहीं क्योंकि उस पर कोई वैज्ञानिक उपलब्धि नहीं है।
बिल्कुल। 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 उपलब्धि नहीं है। बिल्कुल।
तो मैन मिशन टू मून इसके बाद ज़रूरत नहीं समझा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और अगर वहाँ भेजना है तो इसके सिर्फ वैज्ञानिक अनुसंधान एक तरफ, दूसरी तरफ आपका टेक्नोलॉजी की विकास, जिससे आप मुख्य चीज़ जो है कि आप जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में आप कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स, साइंटिफिक पेलोड वाले सैटेलाइट्स को भेजें। यही मुख्य काम इस वक्त वैज्ञानिक दृष्टिकोण से है।
बिल्कुल। और मेरा ये मानना है कि अगर भारत स्पेस में जाके, अंतरिक्ष में जाके नए खोज करना चाहता है तो इसमें थोड़ा सा सोच समझ के कुछ नई चीज़ों के बारे में सोचे जिससे कि विज्ञान वाकई एक नया चरण ढूंढे। अब चीन ने कुछ महीने पहले चंद्रमा के उल्टी साइड, जहाँ पे अंधेरा, डार्क साइड जिसे कहते हैं, वहाँ पे लैंडिंग किया।
डार्क साइड जिसे कहते हैं,
अब हम चाहते हैं, हम भी कहें कि भाई हमने कुछ नया किया, इसलिए हम अब साउथ पोल में जाके लैंड कर रहे हैं, मून के साउथ पोल पे जाके लैंड कर रहे हैं।
मून के साउथ पोल,
अब ठीक है, ऐसी चीज़ें कि हमने पहले किया, उसने बाद में किया, पर अगर विज्ञान का खोज हमने वाकई तेज़ी से आगे बढ़ाना है तो मेरे ख्याल से हमें कुछ नई चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए कि हम अंतरिक्ष में जाके क्या करेंगे। उदाहरण, जापान ने अभी हाल में एक रॉकेट को भेजा जो कि हमारे सोलर सिस्टम में घूमते हुए पत्थर, एस्टेरॉइड्स जो होते हैं, एक छोटा सा एस्टेरॉइड जो पृथ्वी से 200 मिलियन किलोमीटर्स की दूरी पे है, उस पे जाके सॉफ्ट लैंडिंग किया है और वो सॉफ्ट लैंडिंग वहाँ के रॉक्स को इकट्ठा करके वापस आएगा। अब जापान ने ये किया और जापान को इतना बहुत बड़ा रिकॉर्ड सेटिंग अंतरिक्ष में करने वाला देश नहीं है, नहीं माना जाता।
मुल्क नहीं मानते।
तब भी अगर आप दिल लगा के उस पर कर रहे हैं तो कई सारी चीज़ें हैं करने को। मेरे ख्याल से भारत को इसके बारे में थोड़ा सा होशियार रहना चाहिए, क्योंकि मुझे लग रहा है थोड़ा सा ISRO को एक धक्का दिया जा रहा है कि आप ऐसी चीज़ें करो कि भारत का झंडे को लेके आप आ, उसकी पब्लिसिटी हो, ना कि सीरियसली वैज्ञानिक खोज में आप कुछ उपलब्धियां हासिल करें।
और टेक्नोलॉजी विज्ञान के क्षेत्र में कोऑपरेटिव वेंचर्स ज़्यादा होनी चाहिए, दूसरे मुल्क के साथ मिलके हम क्या कर सकते हैं, ना कि कंपटीशन के मनोभाव से।
बिल्कुल एग्जैक्टली ज़्यादा होनी चाहिए, बिल्कुल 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 एब्सोल्युटली।
धन्यवाद रघु हमारे साथ इन चीज़ों पर चर्चा करने के लिए। आज भी NewsClick के लिए इतना ही। देखते रहिएगा NewsClick.